Hi friend, welcome to PLC. Java के इस ट्यूटोरियल में आज हम लोग कंस्ट्रक्टर के बारे में पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कंस्ट्रक्टर कोई भी Programming Language हो, अगर वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming Language है तो उसमें कंस्ट्रक्टर का कंसेप्ट आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कंस्ट्रक्टर क्या है। तो ये कंस्ट्रक्टर एक मेंबर फंक्शन ही होता है। ये एक खास तरह का मेंबर फंक्शन होता है जिसे कभी कॉल किया ही नहीं जाता है। आप उसे कॉल नहीं करते हैं, ये ऑटोमेटिक कॉल होता है। ऐसे आपको पता होगा कि मेंबर फंक्शन जो होता है उसे हम कॉल करते हैं और ऑब्जेक्ट के सहारे डॉट ऑपरेटर लगा के हम उसे कॉल कर सकते हैं, लेकिन कंस्ट्रक्टर को कॉल करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो बात आती है ये कब कॉल होता है, तो जब आपका ऑब्जेक्ट बनता है उसी समय ये ऑटोमेटिक कॉल हो जाता है। और क्यों कॉल होता है? ताकि बन आपका जो ऑब्जेक्ट बनता है उस समय इसको कोई वैल्यू से इनिशियलाइज कर सकें। आप चाहे तो कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू कंस्ट्रक्टर में डाल सकते हैं जिससे आपका ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज हो जाए। और भी बहुत तरह का काम आप कंस्ट्रक्टर से करा सकते हैं, लेकिन कम से कम ये आपके ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करने का काम तो करता ही है। ठीक है, जैसे आप अपना ऑब्जेक्ट बनाते हैं, जब जैसे आप जावा हो या सी प्लस प्लस हो, वहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाने के लिए जो कोड लिखते हैं तो वो कोड जैसे एग्जीक्यूट होगा उसी समय आपका कंस्ट्रक्टर बाय डिफ़ॉल्ट कॉल हो जाएगा। ठीक है, तो यही लाइन लिखा हुआ है। अब बात आती है ये कंस्ट्रक्टर जो हम लोग बनाते हैं तो इस ये इसका कुछ कंडीशन होता है। सबसे पहला कंडीशन क्या है, ये क्लास के नाम पे इसका नाम रहेगा। ये जिस क्लास से बिलोंग करता है उसी क्लास के नाम पे इसका नाम रहेगा, एकदम सेम टू सेम। उसमें एक भी कोई बड़ा छोटा नहीं होगा लेटर और ना ही कोई लेटर फालतू होगा। ठीक है, और इसमें कोई रिटर्न टाइप आप नहीं लगा सकते हैं। यहाँ तक कि आप कोई रिटर्न टाइप नहीं लगाते हैं तो वॉइड तो लगाते हैं, तो वॉइड भी आप नहीं लगा सकते हैं इसमें। तो इस कंस्ट्रक्टर बनाते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसमें कोई रिटर्न टाइप हम लोग नहीं लगाते हैं। ये क्या रिटर्न करता है, ये इंस्टांस ऑफ क्लास, मतलब एक तरह से ऑब्जेक्ट जब बनता है ना तो उसका एड्रेस रिटर्न करता है ये। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि कंस्ट्रक्टर ही ऑब्जेक्ट बनाता है। नाम क्या है, कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्शन। देखिए कंस्ट्रक्शन का मतलब होता है बनाना, तो ये ऑब्जेक्ट बनाता है। आप अगर कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं जिसमें कंस्ट्रक्टर आप बना ही नहीं रहे हैं तो फिर बोलिएगा कि हम तो उसमें कंस्ट्रक्टर बनाए ही नहीं और उससे हम ऑब्जेक्ट बना पा रहे हैं, तो इसका मतलब उसमें कंस्ट्रक्टर नहीं है। नहीं, ऐसा बात नहीं है। आप अगर कंस्ट्रक्टर नहीं बना रहे हैं तो आपका कंपाइलर एक कंस्ट्रक्टर उसमें बना देता है।
बिना कंस्ट्रक्टर का कोई ऑब्जेक्ट बन ही नहीं सकता है। तो वो एक, एक कंस्ट्रक्टर खुद से बना के उसमें डाल देता है, लेकिन आप अगर कंस्ट्रक्टर बनाते हैं तो अति उत्तम और भी अच्छा है, ठीक है। तो ये रही कंस्ट्रक्टर से जुड़ी हुई बातें, ठीक है। बस इतना याद रखिएगा, कंस्ट्रक्टर का नाम क्लास के नाम पे होता है। कंस्ट्रक्टर में कोई रिटर्न टाइप नहीं लगाते हैं और ना ही वॉइड लगाते हैं। कंस्ट्रक्टर क्या रिटर्न करता है, तो इंस्टांस ऑफ क्लास। क्या कर रहा है, they return the instance of class itself, मतलब जिस क्लास का ये रहता है उसी का इंस्टांस ये रिटर्न करता है, ठीक है। अब बात आती है कि कितने प्रकार के कंस्ट्रक्टर होते हैं। तो कंस्ट्रक्टर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर और एक होता है पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर। डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर और पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर क्या होता है, इसे एक प्रोग्राम के थ्रू समझेंगे। आपके आ, सामने एक प्रोग्राम दिख रहा होगा, तो आइए हम लोग इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक क्लास है, क्लास का नाम है रेक्टेंगल। इससे पहले वाला अगर आपने देखा होगा वीडियो जो जावा पे है, जिसमें क्लास एंड ऑब्जेक्ट पे हम बात किए हैं, तो वहाँ पे भी यही क्लास का एग्जांपल हम लोग लिए थे। वहाँ पे भी क्लास का नाम था रेक्टेंगल और उसका जो मेंबर वेरिएबल था दो था, एक लेंथ और एक विड्थ, ठीक है। तो यहाँ पे भी मेंबर वेरिएबल क्या है, लेंथ और विड्थ। यहाँ पे एक मेंबर फंक्शन आपको देखने को मिल रहा है। इस मेंबर फंक्शन का नाम इस क्लास के नाम से हूबहू मिल रहा है, तो इसका मतलब ये कंस्ट्रक्टर हो गया। कंस्ट्रक्टर कुछ नहीं है, मेंबर फंक्शन ही तो है, बस नाम अगर क्लास के नाम से हूबहू मैच कर गया तो वो कहला गया कंस्ट्रक्टर, ठीक है। तो चलिए, ये कंस्ट्रक्टर है और कंस्ट्रक्टर में देख रहे हैं कि इसके पास पैरामीटर है, मतलब दो आर्गुमेंट है। इसका मतलब कि आपको दो आर्गुमेंट पास करना होगा इसके लिए। तो अगर कंस्ट्रक्टर में आर्गुमेंट दिखे तो आप इसे बोल सकते हैं पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर। तो यहाँ कमेंट में लिखा हुआ है कि ये पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर है। और कंस्ट्रक्टर क्या काम कर रहा है, इसको जो x मिलेगा y मिलेगा, उस x का, x का वैल्यू लेंथ में डालेगा, y का वैल्यू विड्थ में डालेगा। एक तरह से आपका जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का जो भी मेंबर वेरिएबल है उसको ये x y से इनिशियलाइज करने का काम कर रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये एक रेक्ट एरिया फंक्शन है जो कि एरिया कैलकुलेट कर रहा है। यहाँ आपका क्लास कंप्लीट खत्म हो जा रहा है और यहाँ दूसरा क्लास जो शुरू हो रहा है एरिया, इसमें आपको मेन फंक्शन है। मेन फंक्शन के अंदर ही हम लोग क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो देखिए ये ऑब्जेक्ट बन रहा है। ऑब्जेक्ट बनाने का तरीका यही है। अब यहाँ पे हम रुकते हैं थोड़ा।
ऑब्जेक्ट बनाने का तरीका तो यही है, लेकिन यहाँ ऑब्जेक्ट बनाते टाइम हम दो वैल्यू भेज रहे हैं, एक है 15 और दूसरा है बी। तो ये 15 जाएगा एक्स में और 20 जाएगा वाई में। कहाँ? कंस्ट्रक्टर के एक्स और कंस्ट्रक्टर के वाई में जाएगा। ऐसा करके इसीलिए हम कॉल कर रहे हैं, मतलब ऑब्जेक्ट बनाते टाइम ये वैल्यू हम इसीलिए दे रहे हैं ताकि मेरे पास जो कंस्ट्रक्टर है वो पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर है और पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर को वैल्यू भेजना जरूरी होता है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे तो एरिया कैलकुलेट किया जा रहा है, ये आप समझ रहे होंगे अगर पिछला वीडियो देखे होंगे तो। और फिर फिर इसी एरिया को मैसेज के साथ यहाँ प्रिंट कर दिया जा रहा है। तो आपने यहाँ पे देखा पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर का उदाहरण, क्या देखा? पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर का उदाहरण। अब देखते हैं कि पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर को हटाकर अगर डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर देखना हो तो, तो आइए फिर इसी ये जो है कोड, इसी कोड पे समझते हैं, क्योंकि बहुत सारा चीज़ तो हम लोग इस कोड पे समझ गए हैं, अब बाकी चीज़ को हम मिटा रहे हैं। अब हमें क्या करना होगा, मान लीजिए इस कंस्ट्रक्टर को पैरामीटराइज से हमें क्या बनाना है, डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर। तो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर में कोई पैरामीटर नहीं होना चाहिए, तो कोई बात नहीं, कोई पैरामीटर नहीं होना चाहिए, तो हम इसका जो भी है इसको हम सब समझ लीजिए कि यहाँ पे कुछ नहीं है, हम जो काट रहे हैं ना यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक है, इसके पास कोई पैरामीटर नहीं है, खत्म। अब ये एक्स वाई को भी काटना होगा, हाँ, तो एक्स वाई को हम यहाँ से काट रहे हैं, यहाँ पे हम इसको इसको हालांकि ऐसे काटना थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, मतलब यहाँ पे हम वैल्यू खुद से दे दे रहे हैं 10 और 20, एक्स वाई समझिए कि नहीं है वहाँ पे, हम लेंथ में दे दिए 10 और विड्थ में दे दिए 20, ठीक है। तो अब ये जो आपको दिख रहा है कंस्ट्रक्टर, ये कंस्ट्रक्टर कहलाएगा डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर, क्योंकि यहाँ पे एक तो पैरामीटर नहीं है और दूसरा इनिशियलाइज, तो ये तो कोई भी कंस्ट्रक्टर क्या करता है, ऑब्जेक्ट के जो भी मेंबर वेरिएबल उसको तो इनिशियलाइज करेगा ना, तो उसके लिए वैल्यू हम इसी के अंदर लिख दिए 10 और 20। अब इसे कॉल कैसे किया जाएगा, कॉल तो खैर कंस्ट्रक्टर को करना, करना नहीं होता है, लेकिन जब आप ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उस दौरान जो सिंटेक्स लिखते हैं उसी में वो ऑटोमेटिक कॉल हो जाता है। तो आपने जो यहाँ पे लिखा है 15 और 20, अब ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस इससे समझिए कि भूल जाइए कि यहाँ पे कुछ है, हो गया। अब बस इतना लिख दीजिएगा, आपके लिए ऑब्जेक्ट भी बन जाएगा और जो भी आपका ऑब्जेक्ट बनेगा उसमें जो दो बॉक्स होगा लेंथ और विड्थ के लिए, तो लेंथ में 10 जाएगा और विड्थ में क्या जाएगा 20।
हाँ, लेकिन डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर से थोड़ा सा नुकसान क्या हो जाता है कि जितना आप ऑब्जेक्ट बनाइएगा, मान लीजिए कि मान लीजिए कि ये रेक्ट वन ऑब्जेक्ट है तो इसमें भी सेम वैल्यू है। एक और ऑब्जेक्ट अगर आप बना रहे हैं, इसका नाम अगर रेक्ट टू दे देते हैं, एल डब्ल्यू है ये लेंथ और विड्थ है, इसका नाम रेक्ट टू दे देते हैं, तो इसमें भी दस बीस रहेगा, मतलब सबका शुरुआती वैल्यू दस बीस ही रहेगा। लेकिन पैरामीटराइज में क्या होता है कि आप बनाते टाइम अलग अलग वैल्यू दीजिएगा तो इसमें जो वैल्यू जाएगा इसमें थोड़ा सा अलग वैल्यू जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ें अब आप समझ रहे होंगे जो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए फिर से हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा रिवाइज करा देते हैं। कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर क्या होता है, एक मेंबर फंक्शन ही होता है। कंस्ट्रक्टर क्या होता है, एक मेंबर फंक्शन ही होता है। और एक बात और ध्यान रखिए, कंस्ट्रक्टर हमेशा पब्लिकली होता है, पब्लिक होता है, उस, उसका एक्सेस स्पेसिफायर कभी प्राइवेट नहीं होता है। कंस्ट्रक्टर को हमेशा पब्लिकली डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी कंस्ट्रक्टर बनाया गया है तो यहाँ पब्लिक प्राइवेट कुछ लगाया नहीं गया है, ठीक है। अगर कुछ नहीं लगा रहे हैं तो ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट वो पब्लिक ही रहता है। लेकिन जावा में बाय डिफ़ॉल्ट एक पब्लिक नहीं रहता है, उसका नाम ही है, उस, उसको फ्रेंडली बोलते हैं, फ्रेंडली, ठीक है। तो फ्रेंडली पब्लिक की तरह ही रहता है वो, मान के चल सकते हैं पब्लिक फ्रेंडली दोनों एक ही चीज़ है। लेकिन जब विजिबिलिटी कंट्रोल जब पढ़ाएंगे तो वहाँ पे आपको फ्रेंडली और पब्लिक में थोड़ा सा अंतर दिख जाएगा। अभी के लिए मान लीजिएगा कि दोनों सेम होता है। हाँ, तो फिर से मैं इस चीज़ को ये कर दूँ, मेंबर, मेंबर फंक्शन ही होता है, क्या होता है कंस्ट्रक्टर, एक मेंबर फंक्शन ही होता है, ठीक है। दूसरा, इसका नाम क्लास के नाम पे होना चाहिए, इसका कोई रिटर्न टाइप नहीं होना चाहिए, ठीक है, और ना ही ये वॉइड अपने पहले लगाएगा। ये क्या रिटर्न करता है, तो इंस्टांस ऑफ क्लास रिटर्न करता है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे दो प्रकार का कंस्ट्रक्टर होता है, एक डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर, एक पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर। एग्जांपल से हम इस चीज़ को समझा दिए हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। बहुत ही छोटा सा वीडियो था और एक छोटा सा कंसेप्ट को लेके आए थे। नेक्स्ट वीडियो में आगे का कंसेप्ट लेके आएंगे।